हैं आप, मैं हूँ शाहिद और आप देख रहे हैं Auto Guide YouTube चैनल। दोस्तों, ये बीच में करीब एक महीने के करीब मैं आपसे नहीं मिल सका और किसी निजी मसरूफियात की वजह से आ, मैं वीडियोस नहीं बना सका। और तो नई वीडियो आज जो मैं आपके लिए लाया हूँ activa 125 activa 125 का नया मॉडल लॉन्च हुआ है और उसमें दो नए कलर ऐड हुए हैं। कुछ कलर इसमें से ऑब्सलीट हुए हैं, तो कौन से कलर ऑब्सलीट हुए हैं और नए जो वेरिएंट नया मॉडल है activa 125 BS6 का, इसमें क्या क्या चेंजेस हैं ये दोस्तों मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो दोस्तों मेरा चैनल अभी तक आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लें, आ, साथ ही बेल आइकन ज़रूर दबाएं जिससे कि आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन भी आपको मिल जाए। BS6 के जो नया मॉडल है इसमें दो नए कलर ऐड हुए हैं, वो कौन से हैं? एक आपके सामने है सिल्वर कलर, ये सिल्वर कलर ऐड हुआ है और इसके साथ ही एक ब्लैक कलर इसमें ऐड हुआ है। दोस्तों पहले इसमें ब्लैक कलर नहीं आता था, तो ये मैट ब्लैक नहीं है जो ऐड हुआ है, ये मेटेलिक ब्लैक कलर इसमें ऐड हुआ है। तो दो नए कलर ऐड हुए हैं और इसके साथ ही दो नए कलर, दो जो कलर आते थे वो ऑब्सोलीट हुए हैं, वो है आपका वाइट और जो मिडनाइट ब्लू कलर आता था वो अब इसमें आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो दोस्तों इसमें जैसा कि आप जानते हैं तीन वेरिएंट आते हैं, एक स्टैंडर्ड आता है जो ड्रम ब्रेक होता है, इसके बाद ड्रम एलॉय आता है और इसके साथ डीलक्स आता है जो डिस्क ब्रेक में आता है। तो इन तीनों में क्या ये सारे कलर आते हैं? ऐसा नहीं है। किस किस वेरिएंट में कौन कौन से कलर आते हैं ये मैं वीडियो के एंड में बताऊंगा दोस्तों, तो वीडियो स्किप मत कीजिएगा और एंड तक मेरे साथ बने रहिएगा। Activa 110 सीसी जो activa 6G के नाम से आता है और ये honda का Activa 125 BS6 model है जो 125 सीसी में आता है। अब दोस्तों प्रॉब्लम ये है कि कौन सा स्कूटर हमें लेना चाहिए। अक्सर कंफ्यूजन ये रहता है कि कौन सा स्कूटर लें, 125 सीसी लेना चाहिए या 110 सीसी लेना चाहिए। तो इसके ऊपर एक डिटेल्ड वीडियो जो कंपैरिजन वीडियो है मैं बना चुका हूँ, इसका आई बटन मैं ऊपर दे रहा हूँ, आप ये देख सकते हैं और इस पर क्लिक करके वो वीडियो भी आप देख सकते हैं। उससे बहुत सारे कन्फ्यूजन्स, बहुत डिटेल्ड वीडियो है, सारे स्पेसिफिकेशंस, फीचर्स सभी मैंने उसमें कंपेयर किए हैं। अगर आप वीडियो वो डिटेल में देखते हैं तो। दोस्तों शुरू करते हैं इसके फ्रंट लुक के साथ। इसमें आप ये देख सकते हैं गार्निश, और गार्निश इसमें ये ब्लैक कलर का गार्निश मिलता है जो गाड़ी को प्रीमियम लुक देता है और अट्रैक्शन बढ़ाता है। इसके साथ ही हेडलैम्प दोस्तों अगर देखें तो इसमें चूंकि ये जो मैं जिसका रिव्यू कर रहा हूँ ये स्टैंडर्ड मॉडल है, तो इसमें जो हेडलैम्प मिलती है वो हेलोजन बल्ब के साथ मिलती है। इसके दो अपर वेरिएंट जो हैं, जो ड्रम एलॉय और डिस्क में डिस्क ब्रेक में आते हैं, उसमें आपको एलईडी हेडलैम्प देखने को मिलता है।
दोस्तों चूँकि ये honda का प्रीमियम स्कूटर है तो इसका जो अट्रैक्शन है वो है विंकर जो इसके इंडिकेटर्स हैं। इसमें आपको एलईडी डीआरएल मिलता है, डे रनिंग लाइट इसमें आपको मिलती है। और इसके साथ ही जो क्रोम फिनिश इसमें दिया गया है, ये इसके अट्रैक्शन को काफ़ी इम्प्रूव करता है और उसको एक प्रीमियम लुक देता है। इसके साथ ही हमेशा से जो honda के scooters की एक ख़ास बात रही है वो रही है मेटलिक बॉडी, जो कि मेटल बॉडी आपको मिलती है, ये आप देख सकते हैं। इसके साथ ही दोस्तों मुझे जो एक नया चेंज देखने को मिला है, ये फाइबर प्रोटेक्शन इसमें आगे फेंडर में दिया गया है, जो गाड़ी को अट्रैक्टिव लुक तो दे ही रहा है, इसके साथ ही ये जो फेंडर है, जो मडगार्ड है, उसको प्रोटेक्ट भी कर रहा है। दोस्तों इसके साथ ही अगर शॉकर की बात करें तो इसमें टेलीस्कोपिक सस्पेंशन आपको मिलते हैं, जैसे पहले मिलते थे। इसके साथ ही जो व्हील की बात करें तो 12 इंच का व्हील साइज इसमें आपको मिलता है। और इसके जो अपर वेरिएंट हैं, दो ड्रम एलॉय और डिस्क, उसमें आपको एलॉय व्हील मिलता है और अपर वेरिएंट में जो डिस्क ब्रेक वाला है उसमें आपको डिस्क ब्रेक मिलता है। ये ड्रम ब्रेक आपको इसमें मिलता है कॉम्बी ब्रेक सिस्टम के साथ। दोस्तों फेंडर के दोनों साइड में सेफ्टी नॉर्म्स के तहत इसमें आपको रिफ्लेक्टर दिए गए हैं जो सभी गाड़ियों में दिए जाते हैं। इसके साथ ही आ, ये पीछे इसको जो रियर फेंडर अपर फेंडर का जो पीछे वाला पार्ट है इसमें आपको फाइबर दिया जाता है, जो पहले भी ऐसा ही होता था। ये क्यों दिया जाता है दोस्तों? जैसे कि दिक्कत ये रहती थी कि जो मेटल पूरा अगर ये मेटल होता है तो पीछे से ये जल्दी से रस्टिंग आ जाती है और गल जाता है। इससे फ़ायदा ये हुआ कि फाइबर होने की वजह से इसमें कोई परेशानी नहीं आने वाली है। इसके साथ ही वेट भी गाड़ी का कम हुआ और कॉस्ट में भी कटिंग हुई। बहुत सारे फ़ायदे हैं इसको करने से। और आगे ये मेटल है, जिससे कि ये जो भी मैटिक पार्ट है, जो एक्सीडेंटल प्रोन पार्ट है, वो गाड़ी में मेटल के दिए गए हैं। स्कूटर के रियर लुक की अगर बात करें तो रियर में आप देख सकते हैं Activa 125 का बेजिंग क्रोम में इसमें दिया गया है, जो गाड़ी को बहुत ही अट्रैक्ट करता है। इसके साथ ही मुझे लगता है H E T B S six का जो ग्राफिक्स, जो स्टिकर इस पर आता था, वो अब इस पर आपको नहीं मिलता है। रियर की अगर बात करें तो जो आपकी टेल लैंप है उसमें भी क्रोम का इस्तेमाल किया गया है, जो पहले भी इसमें ऐसे ही होता था Activa 125, और ये गाड़ी को बहुत ही अट्रैक्ट बनाता है। और जो इसकी टेल लैंप है काफ़ी अट्रैक्टिव है, बड़ी टेल लैंप है और गाड़ी को बहुत अच्छा लुक देती है। इसके साथ ही ये आप देख सकते हैं ये फ्यूल कैम्प, फ्यूल कैप जो बाहर दिया गया है, डबल लिड है इसमें, ऊपर से ये कलर्ड लिड है, इसके साथ ही अंदर फ्यूल टैंक का एक लिड और है। इसको ओपन करने का जो तरीका है दोस्तों, यहाँ से आप देख सकते हैं। जैसे कि आपकी की अगर ऑन मोड में है तो आपको एक स्टेप बैक लेना है, यानी फ्यूल और सीट मोड में लेना है इसको इस तरह से। उसके बाद ये स्विच काम करना बंद, काम करना शुरू कर देगा। तो अगर आप सीट को प्रेस करेंगे तो सीट खुलेगी और फ्यूल कैप को, इसको फ्यूल को प्रेस करेंगे तो फ्यूल कैप खुलेगी। मैं भी आपको दिखाता हूँ दोस्तों।
ये आप देख सकते हैं यहाँ से, ये इस तरह से आप ये खोल सकते हैं। काफ़ी अच्छा फीचर कंपनी ने दिया है, बहुत लेट दिया है, सभी लोगों की ऐसी डिमांड थी, लेकिन बहुत अच्छा फीचर है, काफ़ी कन्वीनियंसी लोगों को इससे हुई है। इसके साथ ही अगर सीट खोलना चाहते हैं तो सीट वाला बटन दबा के हम यहाँ से और इसको सीट को खोल सकते हैं। ये सीट खुल गई। तो स्टोरेज काफ़ी अच्छा दिया जाता है इन scooters में, जैसा कि आप जानते ही हैं। और एक हेलमेट बड़े आराम से आप यहाँ पर रख सकते हैं। तो हाफ फेस जो हेलमेट होता है वो तो बड़े आसानी से मैं इसमें रख पाता हूँ। मैं दिखा भी देता हूँ आपको, ये मेरा हाफ फेस हेलमेट है और बड़े आराम से मैं इसमें रख सकता हूँ। लेकिन अगर फुल फे, फुल फेस या बड़ा हेलमेट है, स्पोर्टी टाइप का बड़ा हेलमेट है, तो उसको रखने में इसमें परेशानी आपको आ सकती है। इसमें एक कमी की मैं बात करता हूँ, जैसा कि ये प्रीमियम स्कूटर है, मैंने आपको बताया, और honda भी कहता है कि ये honda का प्रीमियम स्कूटर है। तो इसमें जो मिरर है, ये आप देख सकते हैं रियर व्यू मिरर, ये ब्लैक आते हैं, इसमें बॉडी कलर्ड मैच करते हुए नहीं आते हैं। तो अगर इसमें ये बॉडी कलर्ड मैच करते हुए होते तो ये गाड़ी को और अच्छा लुक देते, गाड़ी और अट्रैक्टिव लगती। तो I think यहाँ पर honda को कुछ सोचना चाहिए। तो दूसरा जो चेंज मुझे गाड़ी में देखने को लगता है वो ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो ये फुट पैनल है, यहाँ पर एक मैट लगी हुई आती थी, जो अब इसमें मैट गायब है। इसमें फाइबर का ये पैनल इसमें लगा हुआ है, इसी के नीचे बैटरी है। बैटरी तो पहले भी नीचे ही आती थी, लेकिन अब ये जो पहले इसमें जो फुट मैट लगी हुई आती थी वो मैट अब इसमें नहीं है, वो मैट गायब कर दी गई है। और इसके साथ ही जो फाइबर का एक ये दिया गया है, इस पर आपको अलग से मैट ऊपर से डलवानी पड़ेगी। और दोस्तों यहाँ पर आप ये देख सकते हैं, ये जो ब्रैकेट है जिसमें ये लीवर कसा हुआ है, ये पहले ब्लैक कलर का आता था और ये एल्यूमिनियम बेस अब इसको दिया गया है। इसके साथ ही कहीं ना कहीं दोस्तों मुझे जो कमी लग रही है, ये एक बहुत बड़ा एरिया है जो ओपन है, ये थोड़ा सा और इसको क्लोज़ करना चाहिए था। इस तरह से अगर ये पैक होता तो गाड़ी को और अच्छा लुक गाड़ी में आता। तो यहाँ भी थोड़ा सा ये मुझे डिसअपॉइंट करती है। इसके साथ ही दोस्तों ये जो पार्किंग ब्रेक का ये दिया गया है, इसको कैसे यूज़ करते हैं, क्या है, इस पर भी मैंने एक वीडियो बनाया है जिसका लिंक मैं आपको ऊपर आई बटन में दे रहा हूँ, इस पर क्लिक करके आप वो वीडियो देख सकते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं गाड़ी के फीचर्स की। तो ये ग्लव बॉक्स पहले भी आता था, अब भी इसमें ग्लव बॉक्स है, काफ़ी कन्वीनियंट है। आप कुछ भी छोटा मोटा सामान अपना, कोई कपड़ा, पर्स, मोबाइल वगैरह आप यहाँ रख सकते हैं। लेकिन इसमें कोई लॉकिंग नहीं है, तो इसलिए आपको प्रिकॉशन लेना पड़ेगा कि कहीं आप इसमें रख के भूल ना जाएं और वो आपका फिर गायब हो जाए, चोरी हो जाए। तो लेकिन ये है बहुत अच्छी चीज़, छोटा सा एक बॉक्स दिया गया है, इसमें आप कागज़ वगैरह भी गाड़ी के रख सकते हैं। इसके साथ ही दोस्तों ये डबल हुक इसमें दिया गया है, हैंगिंग कोई भी सामान आप यहाँ से हैंग कर सकते हैं, एक यहाँ पर दिया गया है और दूसरा सीट के नीचे है जो स्प्लिट टाइप का है, फिक्स नहीं है। ये अच्छी चीज़ है इसमें। आप इसको बेंड भी कर सकते हैं, अंदर की तरफ फोल्ड कर सकते हैं। इसके साथ ही एंटी थेफ्ट लॉकिंग सिस्टम इसके बारे में मैं पहले भी बता चुका हूँ और वीडियोस में। तो इसमें आप ये सकते हैं ऑन ऑफ सीट और फ्यूल भी आप यहीं से ऑपरेट कर सकते हैं। इसके साथ ही जो सबसे अच्छी, जो सबसे बड़ी खासियत है वो इसकी है एंटी थेफ्ट थेफ्ट लॉकिंग सिस्टम, जो मैग्नेटिक की है। आप यहाँ देख सकते हैं इसमें मैग्नेटिक हेड होता है, जो आप इसको इससे मैच करेंगे। अगर जैसे कि आपने ये शटर लगा दिया, इसमें काफ़ी मोटी शीट का एक शटर होता है जो ये जैसा कि मैंने लगा दिया, ये शीट काफ़ी मोटी होती है, तो इसमें कोई भी अपनी चाबी दूसरी चाबी नहीं डाल सकता या कोई पेचकस या कोई स्क्रू ड्राइवर वगैरह इसमें नहीं डाल सकता जब तक कि आप इसको ना खोलें। और ये आपकी चाबी से ही खुलेगा, ये मैग्नेटिक की है। तो इसको आप इससे मैच करेंगे यहाँ पर इस तरह से, तभी ये खुल पाएगा। तो ये शटर जो है ना बड़े काम की चीज़ है, ये ऐसे बंद हो जाता है। बंद करने के लिए कोई की की ज़रूरत नहीं है, और लेकिन खोलने के लिए आपको इसे की की ज़रूरत पड़ेगी इस तरह से, तभी आप इसको खोल पाएंगे। और फ्रेंड्स आप ये देख सकते हैं ये जो प्लेट दी गई है यहाँ, इसके नीचे इसको खोलने के बाद आप यहाँ से अपनी गाड़ी का फ्रेम नंबर, इसके नीचे फ्रेम नंबर होता है वो आप चेक कर सकते हैं अगर आपको ज़रूरत पड़े। मैं ये आपको बता देता हूँ। इसके साथ ही टायर इन्फॉर्मेशन, गाड़ी में कितना एयर प्रेशर रखना चाहिए वो इंडिकेशन यहाँ पर दिया गया है। अगर डैशबोर्ड की बात करें तो स्विच गियर्स काफ़ी अच्छी क्वालिटी के हैं और काफ़ी साउंड काफ़ी अच्छी है हॉर्न की। इसके साथ ही जो ये स्विच दिया हुआ है हाई बीम, लो बीम और पासिंग, इसी में कंबाइंड स्विच है ये। ये आपको हाई बीम, ये लो बीम और इसी को नीचे दबाएंगे तो ये पासिंग। तो तीन ऑपरेशंस इसी एक स्विच में है। और ये आपको राइट लेफ़्ट इंडिकेशन। इसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर आपको दिया गया है start stop switch, kill switch भी इसको हम बोलते हैं। इसके साथ ही आ, दोस्तों इसका जो टॉप वेरिएंट आता है और जो बेस मिड वेरिएंट है, जो ड्रम एलॉय, ड्रम एलॉय और डिस्क दोनों में ही आपको आइडल स्टॉप सिस्टम मिलता है, आइडल स्टॉप टेक्नोलॉजी, यानी पाँच सेकंड से ज़्यादा अगर आप कहीं रुकते हैं रेड लाइट पे आ, या किसी फ्रेंड के पास रुकते हैं तो गाड़ी अपने आप से ही बंद हो जाएगी और जैसे ही आप एक्सीलरेट करेंगे गाड़ी को तो आपको बिना स्टार्ट किए ख़ुद से स्टार्ट हो जाएगी एक्सीलरेशन लेते ही। तो ये दोनों जो इसके अपर वेरिएंट है उसमें फीचर आता है। इसके साथ ही जो दोनों वेरिएंट हैं इसके ड्रम एलॉय और डिस्क, उसमें आपको मैं पहले ही बता चुका हूँ एलईडी लैम्प भी आता है और digital meter, semi digital meter आपको मिलता है। ये चूँकि बेस वेरिएंट है तो इसमें आपको फुल्ली एनालॉग मीटर मिलता है, जो देखने में आपको काफ़ी अट्रैक्ट करता है, काफ़ी बड़ा है। आ, फीचर्स की दोस्तों अगर बात करें तो जो सेमी डिजिटल मीटर मिलता है इसके दो अपर वेरिएंट में, तो उसमें आपको सर्विस ड्यू इंडिकेटर मिलता है और आपको माइलेज, एवरेज गाड़ी कितना दे रही है वो इंडिकेशन आपको मिलता है। रेंज उसमें आपको मिलती है। रेंज से ये है कि आपकी गाड़ी में जितना पेट्रोल होगा वो बताएगा आपको कि अभी जितना पेट्रोल गाड़ी के अंदर है उसमें आप कितना डिस्टेंस और कवर कर पाएंगे।
तो काफ़ी अच्छा फीचर है दोस्तों वो। इसके साथ ही क्लॉक वगैरह जो और फीचर हैं वो सभी आपको मिलते हैं। इसके साथ ही दोस्तों चूँकि ये एफआई मॉडल है तो इसमें एम आई एल लैम्प इसमें आपको ये देखने को मिलता है सभी मॉडल्स में। बॉल फंक्शन इंडिकेटर लैम्प, जिससे कि टेक्नीशियन इसको देख के इंडिकेशन अगर कोई आता है तो उसे रीड करके वो देख सकता है कौन से सेंसर में क्या प्रॉब्लम। तो गाड़ी के स्पेसिफिकेशंस, इंजन स्पेक्स वगैरह मैं पहले वीडियो में बता चुका हूँ, आप वहाँ से देख सकते हैं। मोस्ट इम्पॉर्टेंट पहलू जो गाड़ी का रहता है, स्कूटर कोई भी ख़रीदता है तो ये सीट हाइट का रहता है कि गाड़ी की सीट हाइट कितनी है, क्या मैं उस पर बैठकर बैलेंस बना पाऊँगा, किसी की हाइट कम होती है तो वो कन्फ्यूज़न में रहता है। तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं मेरी हाइट साढ़े पाँच फीट है, पाँच फीट छः इंच है और मैं इसमें आपको बैठ के दिखाता हूँ कि आ, मेरे पैर कितने कहाँ तक पहुँचते हैं। तो हालांकि मुझे इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है, सीट हाइट बहुत अच्छी है इसकी और मेरे दोनों पैर, मैं बड़े आराम से बैठा हुआ हूँ इस पर और आप ये देखते हैं मेरे दोनों पैर ग्राउंड पे टच हो रहे हैं। तो आई थिंक कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। अगर आपकी हाइट पाँच फीट दो फीट या पाँच फीट तीन फीट भी है तो पाँच फीट तीन इंच भी है तो कोई भी परेशानी इसमें आई थिंक नहीं आने वाली है। लेकिन फिर भी आप शोरूम में जाकर एक बार गाड़ी पर बैठकर या टेस्ट राइड लेकर देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स अब कलर्स के बारे में बात कर लेते हैं। जैसा कि मैंने पहले बताया था आपको, इसमें दो कलर्स ऑब्सोलीट किए गए हैं। मिडनाइट ब्लू जो काफ़ी पसंद किया जाता था, मिडनाइट ब्लू कलर और वाइट कलर इसमें आपको अब देखने को नहीं मिलेंगे। दोनों ही कलर अब किसी भी वेरिएंट में आपको नहीं मिलेंगे। इसके साथ ही जो सिल्वर कलर आप देख रहे हैं आपके सामने खड़ा हुआ है, ये आपको सिर्फ स्टैंडर्ड मॉडल यानी ड्रम ब्रेक में ही देखने को मिलेगा। एलॉय और जो डिस्क ब्रेक मॉडल है टॉप मॉडल, उसमें आपको देखने को नहीं मिलेगा। इसके साथ ही ग्रे कलर सभी मॉडल्स में आपको मिल जाएगा, ब्लैक कलर भी आपको सभी मॉडल्स में मिलेगा और red colur भी आपको सभी मॉडल्स में मिलेगा। तो फ्रेंड्स अब बात करते हैं इसके प्राइस की, क्या प्राइस है इसका। तो दोस्तों मैं ऑन रोड प्राइस आपको बताता हूँ, अलीगढ़ का ऑन रोड प्राइस बताता हूँ, जिसमें आपको ex showroom price, insurance, registration और एच एस आर पी वगैरह सभी इंक्लूड होंगी। तो इसका जो स्टैंडर्ड मॉडल है जिसका मैं रिव्यू कर रहा हूँ, इसका ऑन रोड प्राइस पड़ता है आपको 88,000। इसके साथ ही जो इसका अपर मॉडल है जो ड्रम एलॉय में आता है वो आता है 92,000 का, और जो टॉप मॉडल है डिस्क ब्रेक वाला वो आपको पड़ता है 96,000 ऑन रोड प्राइस। फ्रेंड्स ये था मेरा वीडियो। दोस्तों कैसा लगा? अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें दोस्तों को और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अगर कोई आपकी क्वेरी है तो प्लीज़ कमेंट में लिखें और मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगा। इसके साथ ही दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन दबा लें जिससे कि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। इसके साथ ही दोस्तों मेरी आपको एक सलाह, एक मशवरा है कि जब भी आप कोई भी टू व्हीलर राइड करें या कोई फोर व्हीलर ड्राइव करें तो हेलमेट और सीट बेल्ट का यूज़ ज़रूर करें, जो आपके सेफ्टी के लिए बहुत ही ज़रूरी है। Thank you, thanks for watching.